लोग सभा चुनाओं से पहले अखिलेश यादव ने दी ब्रेकिंग निउस बीजेपी की बढ़ सकती है टेंशन किया बड़ा धाबा बीजेपी नेताओं को अखिलेश यादव ने दिया खुला नियोता ऐसा ओफर दिया कि बीजेपी की नीव हिल गई आला कमान को सता रहा अब बहुत बड़ा डर खेला करने में अब तक बीजेपी रही है अवल लेकिन अब खुद सत्तधारी पार्टी के साथ खेला होने का सता रहा डर सपाचीफ का ये ओफर ला सकता है बड़ा बदलाओ लोग सबा चुनाओ से पहले ही उत्तर प्रदेश में पूर्व सियम अखिलेश श्यादव ने खल बली मचा दी है सपाचीफ ने बीजेपी की हालत पतली कर दी वैसे तो अब तक बीजेपी नेताओं, विधायकों और सांसदों को तोड़ने में माहर रही है लेकिन अब की बार अखिलेश श्यादव ने ऐसा पासा फिका है कि बीजेपी वाले ही सन रह गए अखिलेश श्यादव ने जो आफर दिया है उसे सुनने के बाद तो बीजेपी वालों को काटो तो खून नहीं वाले हाला थो गए और उनकी नीवहिल गई अखिलेश यदव के इस चाल पर आव उनके समर्था खुश नजर आ रहे हैं और सबका एक ही कहना है कि भईया आपने तो बैठे बिठाए सत्तधारियों की पुंगी बजा दी सपा मुकhya अखिलेश यदव ने दावा किया है कि बीजेपी उपी में अपने सभी वरतमान सानसदों का टिकेट काटने जा रही है इसके साथ ही अखिलेश श्यादव ने कहा कि बीजेपी के सांसदों ने कभी अपने क्षेतर की ओर मुड के नहीं देखा, उन्होंने परिक्षा दी नहीं तो रिपोर्ट कार्ड कहां से बनेगा सपा मुखिया और पूर्वसीयम अखिलेश श्यादव ने एक्स पर लिखा कि ब्रेकिंग न्यूज सूत्रों के हवाले से पता चला है कि भाजपा उत्तर प्रदेश में अपने सभी वर्तमान सांसदों का टिकेट काटने जा रही है सिवाए एक को छोड़का लेकिन सुनने मे आया है कि वो भी अपनी सीट बदल रहे हैं या फिर किसी सुदूर प्रदेश में एक अतिरिक्त सुरक्षित सीट ढून रहे हैं अखिलेश श्यादव ने लिखा कि इसलिए भाजपा उत्तर प्रदेश में लोग सभा चुनाओ 2024 के लिए अपने प्रत्याशियों के नाम की करने की स्थिति में नहीं है क्योंकि उनके वर्तमान सांसदों ने अपनी जेवे बरने के अलाबा कोई भी काम नहीं किया है इसी वज़ा से जनता में भाजपा और भाजपा इस सांसदों के खिलाब बहुत गुसा है इन विप्रीत आरातों को देखते हुए भाजपा में न का नाम काट दिया है इस बार उनके संसद्य क्षित्र में भाजपाईयों को दाखिलाब नहीं मिलेगा उत्तर प्रदेश की जनता इस बार जुम्लेबाजों को नहीं सच्चा और अच्छा काम करने वालों को चुनेगी अब पीडिये की एकता जागी छोड़ के बीजेपी नहीं मिला लेकिन सपा समर्थकों का दावा है कि उनके राश्टी अध्यक्ष ने ऐसा किया है और आने वाले वक्त में वो ऐसा करके दिखा भी देंगी आपको बता दे कि बीजेपी बीएसपी कॉंग्रेस या फिरामादमी पार्टी किसी भी पार्टी की तरब से उतर प्र कर मजे लिए बियरो रिपोर्ट मीडिया हल चल